Rahul Gandhi के खिलाफ गोदी मीडिया ने बाकायदा सुपारी ले ली है उनके शक्ति पर दिए गए बयान को लेकर। मगर मजाल है कि गुप्त चुनावी चंदे पर वो भारतीय जनता पार्टी से एक भी सवाल करें।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद है तेरे।
मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगा दोस्तों इंडियन एक्सप्रेस की इस खबर की तरफ जो आपके स्क्रीन पर है। इस खबर को देखिए, इसमें कई राजनीतिक दल अब यह जानकारी दे रहे हैं कि उन्हें किन किन उद्योग समूह से पैसे मिले थे। भाजपा यह जानकारी देने से मना कर रही है। भाजपा दरअसल कानून की दुहाई दे रही है, नियमों की दुहाई दे रही है। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, जब 10 राजनीतिक दल यह जानकारी दे सकते हैं, जब कांग्रेस भी यह जानकारी देने को तैयार है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी से सवाल क्यों नहीं किया जा रहा है? यह पूरा मामला क्या है कुछ देर बाद मैं आपको बतलाऊंगा, मगर मैंने आपके सामने जिक्र किया Rahul Gandhi के बयान पर गोदी मीडिया की सुपारी का। हाथ कंगन को आरसी किया आपके सामने एक एक करके मिसाल। सबसे पहले देखिए, राहुल ने किया अपमान, शक्ति साधक Modi का बना काम। इसी कार्यक्रम में इनकी हकीकत पता चल जाती है। सबसे पहली बात, राहुल का जो बयान था वो ना nari shakti का अपमान था, ना धर्म का अपमान था। वो शक्ति जिसकी बात कर रहे थे, वो बात कर रहे थे ईडी सीबीआई की शक्ति, जांच एजेंसीज की शक्ति, जिसके जरिए विपक्ष और पत्रकारों पर निशाना साधा जाता है। और सबसे बड़ी बात, हम साल 2024 के भारत में आपको क्या लगता है कोई खुलकर इस तरह से धर्म का अपमान करेगा? और नीचे की पंक्ति में शक्ति साधक Modi का बना काम, यानी कि ये न्यूज चैनल्स मानते हैं कि दरअसल असली मकसद वोट हासिल करना है धर्म का इस्तेमाल करके, मगर लगातार Rahul Gandhi पर निशाना साधा जा रहा है। असली सवाल नहीं पूछे जा रहे हैं, जिसका जिक्र कुछ देर बाद मैं करूंगा। आपके सामने यह देखिए, मीडिया का एक और चाटुकार, सियासत के शक्तिमान, शक्ति रूपेण संस्थिता, बिहार में क्या होगा पशुपति पारस का। फिर देखिए, वोट की भक्ति, सियासी शक्ति, सियासत के शक्तिमान, शक्ति पर राहुल की चालाकी या Modi ने मतलब बदला। राहुल, केजरीवाल, ममता, Modi की वो शक्ति जिसके आगे सब फेल। यानी कि राहुल का बयान, मगर उसे जोड़ दिया पूरे विपक्ष के साथ। इनकी सोच देखिए दोस्तों, मैं फिर कह रहा हूं, क्या आपने किसी भी न्यूज चैनल पर गुप्त चुनावी चंदे को लेकर बहस देखी? भारतीय जनता पार्टी मुद्दे से कैसे बच रही है, देश के गृह मंत्री किस तरह से गलत बयानी कर रहे हैं, क्या उसकी आपने चर्चा कहीं पर भी देखी? बिल्कुल नहीं देखी होगी, मगर आप क्या देख रहे हैं मैं आपको दिखा ही रहा हूं। आगे देखिए साहब, 24 की सरकार nari shakti से 2024 की सरकार, इंडिया गठबंधन या Modi, किसके साथ nari shakti? जिस पॉलिटिकल पार्टी या भाजपा ने nari shakti का सिर्फ वोटों के लिए इस्तेमाल किया है, मगर जिस पॉलिटिकल पार्टी BJP ने अपने सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर कोई एक्शन नहीं लिया, बार बार बलात्कारी राम रहीम को पैरोल पर रिहा किया, जिसकी पॉलिटिकल पार्टी में कुलदीप सिंह सेंगर हैं, आपको क्या लगता है क्या उस पॉलिटिकल पार्टी को nari shakti पर कुछ भी कहने का नैतिक अधिकार है? और क्या गोदी मीडिया यह सवाल करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। आगे देखिए साहब, अंबानी का न्यूज चैनल, Modi के साथ शक्ति चुनावी गदर का पहला राउंड शुरू, दिल्ली से मुंबई तक आर पार, Modi ने कहा जान की बाजी लगा दूंगा। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, प्रधानमंत्री Narendra Modi जो बयान दे रहे हैं कि Rahul Gandhi ने जो शक्ति का बयान दिया, मैं शक्ति को बचाने के लिए जान की बाजी लगा दूंगा, मुझे तो सोच के भी सिहरन पैदा होती है कि अगर निर्भया कांड Modi काल में हुआ होता, क्योंकि मैं नहीं भूला हूं जब निर्भया कांड हुआ था तो उस वक्त दिल्ली पुलिस में चार दिन में मामले को सुलझा लिया था। Rahul Gandhi लगातार परिवार की मदद कर रहे थे, मगर नारियों के खिलाफ, महिलाओं के खिलाफ जब कोई अत्याचार होता है तो भाजपा का क्या रुख होता है हम सब जानते हैं दोस्तों, और मिसालें मैं आपके सामने दे चुका हूं। महिला पहलवानों को बदनाम किया जाता है मगर बृजभूषण शरण सिंह पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि nari shakti पर क्या भाजपा को कहने का कोई नैतिक अधिकार रह गया है? और ये जो न्यूज चैनल्स हैं इस मुद्दे को लेकर सवाल क्यों नहीं उठाते? आगे देखिए, आज तक शक्ति वाले बयान पर महिला मुद्दा क्यों जुड़ा? न्यूज 18 बदमाशी देखिए, शक्ति से लड़ाई और हनुमान चालीसा पर पिटाई में कोई कनेक्शन? राहुल का बयान और कर्नाटक वाले कांड में कोई कनेक्शन? तुष्टिकरण के शक्तिमान, यानी कि Rahul Gandhi ने जो शक्ति पर बयान दिया और कर्नाटक में कोई घटना होती है उसे जोड़ दिया इन्होंने आपस में, यह बतलाने के लिए कि Rahul Gandhi धर्म विरोधी है, हिंदू विरोधी है। मैं आपको सुनाना चाहता हूं कि Rahul Gandhi ने दरअसल कहा क्या। आप खुद इस पर फैसला कीजिए, क्या यह धर्म का अपमान है या वो एजेंसीज का जिक्र कर रहे थे। सुनिए Rahul Gandhi ने क्या कहा था।
hindu dharma में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं। अब सवाल उठता है, वो शक्ति क्या है? जैसे किसी ने यहां कहा राजा की आत्मा ईवीएम में है। सही है, सही है। राजा की आत्मा ईवीएम में है, हिंदुस्तान की हर संस्था में है, ईडी में है, सीबीआई में है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में है। एक वरिष्ठ नेता, नाम नहीं लेना चाहता हूं, इसी प्रदेश के एक वरिष्ठ नेता कांग्रेस पार्टी को छोड़ते हैं और रो के कहते हैं, मेरी मां से रो के कहते हैं कि सोनिया जी मुझे शर्म आ रही है, मेरे में इन लोगों से, इस शक्ति से डरने लड़ने की हिम्मत नहीं है, मैं जेल नहीं जाना चाहता हूं। और ये एक नहीं है, ऐसे हजारों लोग डराए गए हैं। क्या आप सोचते हो शिवसेना के लोग, एनसी के लोग ऐसे ही चले गए? नहीं, जिस शक्ति के मैं बात कर रहा हूं, उन्होंने उनका गला पकड़कर उनको BJP को ओर किया है और वो सब डर के गए हैं।
आसान सा बयान। मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, कब तक गोदी मीडिया असली मुद्दों से आपका ध्यान भटकाएगा और भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट बटोरने का काम करेगा? सब न्यूज चैनल से दोस्तों लगभग वही हालत है। ये देखिए, मोदी को शक्ति मिल गई, सीधा ऐलान, और असली मुद्दों पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। Rahul Gandhi ने एक बयान दिया, एक तरह से संजीवनी मिल गई भाजपा को, और भाजपा को राजनीति की संजीवनी मिल गई। नतीजा आपके सामने है, किस तरह से उनके खिलाफ सुपारी लेकर बाकायदा उन पर निशाना साधा जा रहा है। मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, असली मुद्दों से गोदी मीडिया क्यों भाग रहा है और असली मुद्दा क्या है? इंडियन एक्सप्रेस की खबर देखिए। खबर क्या कहती है? BJP cited law to keep names out, DMK reached out to its donors. Hindi में इस खबर का क्या अनुवाद है मैं आपको बताता हूं।
जिन जिन लोगों ने गुप्त चुनावी चंदा दिया, कम से कम 10 पॉलिटिकल पार्टीज ने उनके नाम जो हैं वो जाहिर कर दिए। इसमें डीएमके भी थी। डीएमके ने बाकायदा अपने डोनर से, यानी कि जिन औद्योगिक समूह ने उन्हें पैसा दिया था, उनसे संपर्क किया, उनसे पूछा कि भाई आपने जो हमें पैसा दिया है उससे संबंधित आप हमें जानकारी दे दीजिए। यानी डीएमके को पता था और डीएमके का अधिकतर पैसा लॉटरी किंग सैंटियागो मार्टिन से आया था। वो सैंटियागो मार्टिन जिसका बेटा भाजपा में शामिल हो गया था, वो सैंटियागो मार्टिन जिसके खिलाफ ढेरों केसेस थे, मगर बेटा BJP में शामिल हो गया और उन्होंने राजनीतिक दलों को एक हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए दिए। नतीजा, उनकी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। क्या इन मुद्दों पर गोदी मीडिया ने सवाल किया? Rahul Gandhi पर सुपारी करना बहुत आसान है क्योंकि ये जानते हैं कि इसका इन्हें कोई खमियाजा नहीं भुगतना पड़ेगा। मैं आपके सामने तथ्य रख रहा हूं। भाजपा दुहाई दे रही है कानून की, नियम की, कि हम ये जानकारी नहीं देंगे। खबर क्या कहती है दोस्तों, मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। BJP ने चुनाव आयोग को रूल का हवाला देते हुए, नियम कानून का हवाला देते हुए क्या कहा आपके स्क्रीन पर? उन्होंने कहा कि it was not obligated by law to maintain records of the names and particulars of the election bond donors and therefore did not possess such details. उन्होंने कहा कि कानून के हिसाब से हम पर ऐसी कोई मजबूरी नहीं है कि हमें जिन लोगों ने चंदा दिया उसका रिकॉर्ड मेंटेन करें, इसलिए हमारे पास वो रिकॉर्ड ही नहीं है। मैं BJP सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूं, ऐसी ढेरों मिसालें हैं, साई शिरडी इलेक्ट्रिकल्स, औरबिंदो, मेघा, लॉटरी किंग सैंटियागो मार्टिन की रॉयल गेमिंग, ये जितनी भी संस्थाएं हैं, ये जितने भी औद्योगिक समूह हैं, ढेरों मिसाल हैं कि भाई पहले रेड पड़ती है फिर चुनावी चंदा दिया जाता है, या गिरफ्तारी होती है चुनावी चंदा दिया जाता है, या फिर चुनावी चंदा दिया जाता है और गिरफ्तारी नहीं होती है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, आपके पास तो बाकायदा रिकॉर्ड है, विपक्ष तो आप पर आरोप लगा रहा है ना कि ब्लैकमेल कर रहे थे आप एजेंसीज के जरिए, यानी एजेंसीज आपको ब्लैकमेल करती थी और आप चुनावी चंदा देते थे। ऐसी ढेरों मिसालें हैं, दर्जन से ज्यादा मिसालें हैं। तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, यह रिकॉर्ड आपके पास क्यों नहीं है? कांग्रेस इस मुद्दे पर क्या कह रही है इंडियन एक्सप्रेस की इस खबर के मुताबिक आपके स्क्रीन पर, the Congress on the other hand told the ECI it has requested the SBI to share identity of its donors with the commission as it didn't have these details.
कांग्रेस भी कह रही है कि भाई हमारे पास भी यह जानकारी मौजूद नहीं है, मगर हम चुनाव आयोग से कहते हैं कि वो ये जानकारी मुहैया करा दे। क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ने कल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को लताड़ लगाते हुए कहा था कि आप हमें यूनिक आईडी नंबर दीजिए, आप हमें तमाम जो चुनावी बॉन्ड का नंबर दीजिए ताकि मिलान हो सके। कांग्रेस के पास भी जानकारी नहीं है, मगर वो ये नहीं कह रही है कि हम आपको जानकारी मुहैया नहीं कराएँगे, हमें किससे पैसा मिला है। दोनों एक ही बात कर रहे हैं, कांग्रेस भी और BJP, मगर फर्क यह है, कांग्रेस चुनाव आयोग से कह रहा है कि भैया आप जानकारी मुहैया करा दीजिए, BJP कह रहा है हम जानकारी नहीं देंगे। अब मुझे बताइए, Rahul Gandhi के खिलाफ प्रचार चलाने के बजाय, प्रोपेगेंडा चलाने के बजाय, क्या गोदी मीडिया को यह सवाल नहीं पूछना चाहिए? आप जब nari shakti की चर्चा कर रहे हैं, जब आप Rahul Gandhi को कटघरे में रख रहे हैं उनके अपने एक बयान के लिए, तो कायदे से आपको भाजपा से भी सवाल पूछना चाहिए ना कि nari shakti को लेकर आपका इतना रिकॉर्ड क्यों खराब है? अगर आप अपने आप को शक्ति और धर्म के उपासक बनाते हैं या बताते हैं, तो आपको यह भी बताना चाहिए कि क्या वजह है कि आप श्री राम का इस्तेमाल वोट बटोरने के लिए करते हैं, धर्म का इस्तेमाल राजनीति के लिए करते हैं। आजाद भारत के इतिहास में अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इसे इंस्टीट्यूशनलाइज किया है, यानी कि इसे राजनीति में तब्दील किया है, वो तो वो भाजपा है। तो ये सवाल किए जाने चाहिए। Rahul Gandhi के खिलाफ सुपारी लेकर उन पर टारगेट करना बहुत आसान है, क्योंकि आप जानते हैं कि कांग्रेस आपका कोई नुकसान नहीं कर सकती, वो सत्ता में नहीं है। मजा तब आए जब जो ताकतवर है उससे सवाल किया जाए। ताकतवर से ही तो सवाल करने में मजा आएगा ना, फिर किस बात की पत्रकारिता? जवाबदेही तो ताकतवर की होती है ना, जो साम दाम दंड भेद से एजेंसीज का इस्तेमाल करती है। तो फिर क्यों नहीं करती गोदी मीडिया ऐसा कुछ? नहीं कर पाएगी, हिम्मत ही नहीं है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत, नमस्कार।